नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। राजधानी Patna में वैसे तो आपको बहुत सारे होटल देखने को मिल जाएंगे, जिसमें Maurya Hotel समेत अन्य के नाम शामिल हैं। वहीं बात जब हम महानगरों के होटल की करें तो सूची में वैसे तो बहुत से नाम हैं, लेकिन ताज होटल का नाम उन सब में जरूर शुमार मिलेगा। आलम कुछ यूं है कि इस होटल की अलग-अलग शाखाएं विभिन्न शहरों में मौजूद हैं। वहीं अब जल्दी राजधानी Patna में भी यह शानदार होटल ताज खुलने वाला है। इसका निर्माण तेजी से पूरा किया जा रहा है। अब तक आई जानकारी के अनुसार कंपनी IHCL यानी कि ताज होटल के Ambuja के साथ इस ताज होटल को Patna में खोलने को लेकर करार किया गया है, जिसके बाद ही अब इस होटल का निर्माण राजधानी Patna के Buddha Marg Lodipur में हो रहा है। जानकारों की माने तो यह होटल राजधानी Patna का पहला branded luxury hotel होगा, जहां पर कई अंतर्राष्ट्रीय सुविधाएं दी जाएंगी। साथ ही इसको दिसंबर 2022 तक पूरा कर लिया जाएगा। वहीं इस होटल में लगभग 126 रूम का निर्माण होगा। इसके साथ ही साथ स्विमिंग पूल सहित कई अन्य सुविधाएं भी दी जाएंगी। मिली जानकारी के अनुसार यह सिटी मॉल अपने आप में बेहद ही शानदार बताया जा रहा है। लोगों की उत्सुकता को देखते हुए इसके निर्माण की गति को भी तेज कर दिया गया है और इसे लगभग 2022 तक पूरा किया जा सकता है। जानकारी के अनुसार यहां पर शॉपिंग मॉल, सिनेमा हॉल सहित कई सुविधाएं दी जाएंगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बिहार सरकार बिहार की सूरत बदलने की लगातार कोशिश कर रही है। राजधानी Patna भी स्मार्ट सिटी की सूची में शामिल है। यही कारण है कि बिहार की राजधानी Patna की सड़क हो या अन्य सुविधा, सरकार सब कुछ दुरुस्त करने का प्रयास कर रही है। इसी बीच जब भी बिहार की राजधानी Patna में एंटर करेंगे तो आप यकीनन यहाँ की सड़कों को देखकर बेहद ही खुश हो जाएंगे। साथ ही आप आज से 10-15 साल पहले की सड़क व्यवस्था और आज की सड़क का हाल देखकर बिहार में हुए परिवर्तन का भी अंदाजा लगा लेंगे। इतना ही नहीं, बिहार सरकार बीते लंबे समय से लगातार बिहार में पर्यटन को भी बढ़ावा देने की कोशिश में लगी हुई है, जिसके तहत बिहार में पर्यटन स्थलों का जीर्णोद्धार और रखरखाव का काम भी जोर शोर से किया जा रहा है। कोरोना की मार के बाद एक बार फिर से पर्यटक बिहार कूच करने लगे हैं। ऐसे में राजधानी Patna में ताज होटल के बन जाने से पर्यटकों को ठहरने की खास सुविधा भी मिलेगी। साथ ही रुकने के लिए उन्हें शानदार स्थल भी मिल जाएगा, जिससे राजधानी की सूरत तो यकीनन बदलेगी ही बदलेगी, साथ ही साथ पर्यटक भी बिहार की तरफ आकर्षित होंगे। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।